Intel जैसी कंपनी जो एक जमाने में पीसी इंडस्ट्री के ऊपर रूल किया करती थी, आज के समय में स्ट्रगल कर रही है। यानी कि 2024 की बात करें, 20,000 से ज्यादा एम्प्लॉयज को ये ले ऑफ कर चुके हैं, 16 बिलियन डॉलर का लॉस ले चुके हैं। यहाँ तक कि हाल ही में इनके सीईओ ने पोजीशन से रिजाइन भी कर दिया। लेकिन ऐसा क्या हो गया Intel के साथ? क्योंकि अगर मैं पूरी chip इंडस्ट्री को देखूं तो आज के समय में बूम कर रही है। Nvidia जैसी कंपनी AI chips बना बना के दुनिया की मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी बन गई है। TSMC के पास काम इतना ज्यादा आ गया कि उनके पास फैब्रिकेशन की जो कैपेसिटी वो उसकी फुल चल रही है। यहाँ तक कि सैमसंग जैसी कंपनी भी अच्छा कर रही है अपने प्रोसेसर बनाने के अंदर, और तो और AMD भी बात करें तो वो भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है। लेकिन घूम फिर के बात आती है कि सबसे पुरानी प्रोसेसर्स की कंपनी ऐसी पोजीशन में क्या आ गई कि उसका पूरा का पूरा एक खात्मा यहाँ पे हो सकता है। यार ये एक ऐसी चीज है कि Intel के साथ क्या हुआ, आगे चल के क्या हो सकता है, वो सारी चीजें बात करते हैं। क्योंकि यार Intel ने बहुत ही हाई क्वालिटी के प्रोसेसर शुरुआती दिनों में निकाल दी थी। एक जमाना याद है कि आपको Intel के पेंटियम प्रोसेसर्स देखने को मिलते थे। पेंटियम के बाद Intel कोर टू डुओ का जमाना आया, फिर Intel core i three, i five, i seven आया। कई सालों तक ये जनरेशन उनकी यहाँ पे चली। लेटेस्ट बात करें तो Intel अल्ट्रा कोर आपको देखने को मिलता है। ऊपर से बात करें तो Intel सर्वर साइड में ज़ेऑन प्रोसेसर्स को भी निकालता है। और Intel के साथ सबसे अच्छी चीज है कि टोटली वर्टिकल इंटीग्रेटेड कंपनी, यानी कि वो एक ऐसी कंपनी है जो यहाँ पे एक chip को डिजाइन करती है, उसको खुद फैब्रिकेट करती है और मार्केट में लेकर आती है। जबकि बाकी जितनी भी कंपनी है पता क्या करती है, ये लोग खुद डिजाइन करेंगे लेकिन फैब्रिकेशन का काम किसी और को देंगे। और तो और स्मार्टफोन इंडस्ट्री में तो अलग ही खेल है। एआरएम यहाँ पे आर्किटेक्चर बनाता है, स्नैपड्रैगन मीडियाटेक उसके प्रोसेसर को डिजाइन करती है और उसके बाद ये प्रोसेसर का फैब्रिकेशन TSMC करता है। इवन AMD भी अपनी काफी सारी chips को TSMC से बनवाता है और Nvidia जैसी कंपनी भी TSMC से बनवाती है। लेकिन Intel क्या थी, एक वर्टिकल इंटीग्रेटेड कंपनी थी। उसके बाद खुद की फैब्स थी, डिजाइनर्स थे, यहाँ तक कि दुनिया में किसी भी chip कंपनी से ज्यादा वर्कफोर्स Intel के पास है। लेकिन इसके बावजूद भी Intel की हालत यहाँ पे क्यों इतनी खराब हो गई, एक एक करके बात कर। सबसे पहले तो प्रोसेसर पीसी वाले मार्केट में बहुत अच्छा कर रहे थे, लेकिन बीच में उनका एक टाइम फेज ऐसा आता है 2010 से लेकर 2020 का, जहां पे बीच में ये लोग क्या कर रहे थे स्टार्टिंग में कि ये लोग टिकटॉक वाली साइकिल पे चल रहे थे, यानी कि एक टाइम पे अपने डिजाइन और अपने चेंज करेंगे, प्रोसेसर को एडवांस और एफिशिएंट बनाएंगे, और एक टाइम ऐसा आएगा जिसके अंदर वो नोड चेंज करेंगे। तो एक बार वो डिजाइन चेंज करते थे, एक बार वो नोड चेंज करते थे, यानी कि जो फैब्रिकेशन प्रोसेस में जो एनएम होते हैं ना वो कम करते थे। और ये काम 28 एनएम से शुरू किया, 20 एनएम तक लाए, फिर ये लोग 14 एनएम तक आ गए थे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने 14 एनएम की जो प्रोसेस थी ना वही उन्होंने 2021 तक कंटिन्यू रखी, जबकि मार्केट इस बीच में धीरे धीरे और ज्यादा श्रिंक होता चला गया। और आज भी 2024 में जो Intel 7 सीरीज के प्रोसेसर आते हैं, नाम को तो 7 है लेकिन आज भी वो 10 एनएम वाली प्रोसेस पर ही बेस्ड है। ये एक बेसिक फंडामेंटल चीज थी जहां पे Intel यहाँ पे थोड़ा सा लैक हुआ था। लेकिन इसके साथ कुछ और जगह थी जो 2010 से लेकर 2020 में Intel ने मिस करी थी। सबसे पहली चीज थी Intel का जो मोबाइल फोन रेवोल्यूशन आ रहा था उसके प्रोसेसर्स पे लूज करना।
आपको याद है एक जमाने में एसोस जैसी कंपनी ने Intel के प्रोसेसर्स के साथ अपने फोन निकाले थे, लेकिन यार ये फोन्स मार्केट में ज्यादा चले नहीं और ज्यादा सक्सेसफुल यहाँ पर हो नहीं पाए और मार्केट से बहुत ही जल्दी खत्म हो गया। और इसके साथ ही Intel ने यह डिसाइड किया कि वो mobile फोन के प्रोसेसर्स के ऊपर काम नहीं करेंगे, लेकिन उसके कंपैरिजन में जितनी भी दूसरी कंपनीज थी वो प्रोसेसर्स के ऊपर लगी रही, मीडियाटेक भी लगा रहा, स्नैपड्रैगन भी लगा रहा, और उसके बाद फाइनली आज के समय में ऐसी पोजीशन है कि स्नैपड्रैगन खुद लैपटॉप्स के लिए यहाँ पे प्रोसेसर डेवलप कर रहा है, जबकि Intel देखा जाए तो ये पूरा का पूरा जो मार्केट होता है वो पूरी तरीके से लूज कर चुका है। इसके साथ ही Intel मोडेम बिजनेस में थी, वो मोडेम बिजनेस उन्होंने एप्पल को बेच दिया ताकि एप्पल अपना खुद का 5G modem यहाँ पे बना ले। लेकिन बात है कि आज भी Intel का जो 5G modem business जो बेचा था, एप्पल आज भी अपने आईफोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 5G modem use करता है। अब रूमर्स आ रहे हैं कि फ्यूचर आईफोन्स में खुद का 5G modem use करेंगे। इसके साथ ही बात करें तो मार्केट के अंदर जीपीयू लाने में भी बहुत ज्यादा डिले कर दिया। Intel के आर्क जीपीयूज वगैरह अब जाके जो ला रहे हैं वो भी उस लेवल के नहीं है जिस लेवल के आपको ऑलरेडी Nvidia के आरटीएक्स पावर्ड जीपीयूज देखने को मिलते हैं। और हाँ, 2018 से तो मैं देख रहा हूं जब से AMD Ryzen market में है, उन्होंने यहाँ पे एफिशिएंसी बहुत अच्छी निकाल दी और ढेर सारी परफॉर्मेंस निकाली, और उसके बाद AMD भी यहाँ पे गेम में वापस आ गया। और आज के समय में हालत यह कि भले ही Intel जो है वो पीसी मार्केट में बहुत अच्छा कर रहा है, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी ये लोग अपने आप को प्रॉफिटेबल नहीं कर पा रहे और बहुत ज्यादा लॉसेस से गुजर रहे हैं। एक इसका one of the main reason है कि खुद वर्टिकली इंटीग्रेटेड थे, यानी कि वर्टिकल इंटीग्रेशन का फायदा रहता है कि अगर आप खुद सारी चीजें करोगे तो सारी चीजें आपके कंट्रोल में रहेंगी और आप अफोर्डेबल मैनर में कर सकते हो, फास्ट कर सकते हो और सारी चीजें आपको पता है कि आपको कहां कहां क्या क्या चेंजेस करने हैं, जिस कारण से आप एग्जीक्यूशन फास्ट कर सकते हो और पैसा भी ज्यादा बनाओगे। ये एक ऐसी चीज रहती है जिसपे हर एक कंपनी करना चाहती है वर्टिकल इंटीग्रेशन पर, लेकिन वर्टिकल इंटीग्रेशन के साथ एक मेजर इशू है कि इस पूरे प्रोसेस में एक प्रोसेस में भी प्रॉब्लम आई ना तो पूरी जो लाइनअप होती है वो खत्म हो जाती है। ताश के पत्तों का महल होता है ना, एक पत्ता निकाल दो पूरा महल गिर जाता है। यही चीज होती है, कहीं भी एक साथ एक छोटी सी दिक्कत है वही इनके खात्मे का रीजन बना, और वो एक रीजन था खुद की और ज्यादा फैब्स के ऊपर इन्वेस्ट ना करना और पुरानी technology के ऊपर ज्यादा से ज्यादा रिलाई करना, जिस कारण से TSMC जैसी कंपनी आगे मूव ऑन करती चली गई और ये लोग यहाँ पे रेस में पीछे हो गए। और TSMC की हालत ही आज ये है कि ये लोग आज के समय में टू एन एम की जो chips होती है उनका ट्रायल प्रोडक्शन ऑलरेडी कर रहे हैं, लेकिन Intel क्या है अभी भी लोग कोशिश कर रहे हैं सेवन एन एम फाइव एन एम तक कूदने के लिए। लेकिन हाँ, उन्होंने क्लेम किया है कि यहाँ पे आने वाले पांच साल के अंदर ये लोग चार मेजर अपग्रेड लेंगे अपने नोड्स के अंदर। इसके साथ ही Intel हैवी कॉस्ट कटिंग कर रहा है और कई सारे प्रोडक्शन कॉस्ट जो रहते हैं, कई सारी डिविजन्स होती है उन्हें बंद करके अपने कॉस्ट यहाँ पे बचाने में लगा हुआ है। इसके साथ Intel के साथ एक और प्रॉब्लम रही, वो थी यार AI chips की। देखो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का 2021 से जमाना आ चुका था और इस चीज का सबसे बड़ा बेनिफिट उठाया Nvidia ने। Nvidia देखा तो ग्राफिक कार्ड जब तक बना रही थी तब तक चीजें उसकी बहुत अच्छी चल रही थी, लेकिन एग्जैक्टली में जो रियल सक्सेस है ना Nvidia को तब मिली जब वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में कूदे। AI में देखा जाए तो आपके कंप्यूटर mobile में AI के हार्डवेयर की जरूरत नहीं है, लिटरली जहां पे AI की पावर की जरूरत है वो होते हैं आपके सर्वर्स बैकएंड, जैसे कि पूरा ओपन AI Nvidia के सर्वर पे चलता है। इलॉन मस्क की जो एक्स AI कंपनी जिसका ग्रॉक आता है वो खुद Nvidia के सर्वर्स पे चलता है। बेसिकली Nvidia ने वो chips बनाई जिसकी यहाँ पे रिक्वायरमेंट थी और मास स्केल पे उन chips को निकाला, क्योंकि पीसी इंडस्ट्री 2020 पेंडेमिक के बाद एक बूम दिखाया था, लेकिन उसके बाद से वो थोड़ी सी साइलेंट हो गई। और कोई भी जो chip बनाने वाली कंपनी है ये मोस्टली अपना पैसा यहाँ पे पीसी इंडस्ट्री या लैपटॉप से ज्यादा नहीं बनाती, वो बनाती है सर्वर साइड से, क्योंकि सर्वर साइड पे भयानक डिमांड है और उसी चीज का फायदा Nvidia ने उठाया। और Nvidia नंबर वन कंपनी है और Nvidia किससे chips फैब्रिकेट करवाती है? TSMC से, वहां पे उसे फैब्रिकेशन का बेनिफिट मिला। कहने का मतलब है कि Intel ने AI वाली रेस को भी पीछे छोड़ दिया, जीपीयू की रेस को पीछे छोड़ दिया, mobile फोन रेवोल्यूशन को पीछे छोड़ दिया। AI वाली रेस में वो थोड़ा लेट है। अब AI वाली chips जो ला रहे हैं वो आज भी वैसी नहीं है जो सर्वर साइड पे यूज किया जा सके, और लैपटॉप्स वगैरह के लिए लोग इन हाउस chips को डिजाइन कर रहे हैं। वही बात करें ऑलरेडी यहाँ पे पीसी इंडस्ट्री में भी एआरएम वाला कंपटीशन आ चुका है, जहां पे स्नैपड्रैगन एक्स एलीट है और भी स्नैपड्रैगन मल्टीपल प्रोसेसर निकालने वाला है, मीडियाटेक भी निकालेगा। और एआरएम के ऊपर माइक्रोसॉफ्ट का भी फोकस जा चुका है कि यहाँ पे किस तरीके से काम किया जाए कि एआरएम पावर्ड लैपटॉप्स और एआरएम पावर्ड हार्डवेयर को ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जा सके। तो वो भी एक मार्केट है जो वो धीरे धीरे यहाँ पे लूज कर रहा है। इसके लिए हाल ही में उन्होंने Intel और AMD ने एक्स एट्टी सिक्स आर्किटेक्चर के लिए पार्टनरशिप करी थी, कैसे एक्स एट्टी सिक्स जो पुराना पीसी का आर्किटेक्चर है उसे यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा प्रमोट किया जा सके और उसको और ज्यादा एडवांस और एफिशिएंट बनाया जा सके। लेकिन अभी के समय बात करें तो Intel जो इतनी अच्छी हाई ग्रोथ दिखा रहा था वो अब ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं दिखा रहा, और इतने सालों के बाद AMD जैसी कंपनी उसे पीछे छोड़ रही है। लेकिन क्या आने वाले समय में Intel के साथ ऐसी चीजें चलेंगी या फिर आगे चल के सॉल्यूशन वगैरह मिल सकता है, वो एक देखने वाली बात है, क्योंकि Intel ने बहुत मेजर चेंजेस करे, अपनी फैब्स के अंदर चेंजेस करें। अब वो कोशिश कर रहे हैं कि कैसे TSMC की फैब्रिकेशन प्रोसेस का यूज करके अपने फ्यूचर के प्रोसेसर बनाए। इसके साथ ही जो सर्वर्स के लिए जियोन प्रोसेसर बनाते थे वो यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे उसको और ज्यादा बेटर किया जा सके और ज्यादा कूदे मार्केट के अंदर। और ऊपर से कई सारे बिजनेसेस को उन्होंने लाइन से लूज किया, चाहे हम फोन बिजनेस की बात करें, AI के अंदर लेट एंट्री करें या जीपीयू के अंदर लेट एंट्री करें। इवन खुद एप्पल उनका one of the biggest client हुआ करता था, लेकिन 2020 में एप्पल टोटली अपने एप्पल सिलिकॉन के पीछे चला गया, तो वो भी उनको एक बहुत बड़ा लॉस था। कई सारी चीजें हुई थी, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि chip इंडस्ट्री आज भी बहुत ज्यादा राइज कर सकती है क्योंकि दूसरी कंपनीज लगी हुई है और जो प्रोसेसर और जो chips होते हैं ना, इनकी रिक्वायरमेंट आगे बढ़ेगी बढ़ेगी, चाहे आप कोई भी गैजेट ले ले, गैजेट्स वगैरह में भी बढ़ेगी, प्लस यहाँ पे सर्वर साइड जैसे AI के अंदर काम हो रहा है वहां भी बढ़ेगी। और आने वाले फ्यूचर में क्वांटम कंप्यूटिंग के अंदर जो काम हो रहा है, क्योंकि हाल ही में गूगल ने अपनी विलो नाम की chip निकाली थी, अगर उस डायरेक्शन में भी अगर Intel अगर जाती है तो वो भी एक फ्यूचरिस्टिक चीज हो सकती है। फ्यूचर की जो chips होंगी उनकी सच में यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, क्योंकि बेसिक प्रोसेसर का काम ऐसा नहीं कि आप सिर्फ mobile फोन में गेम खेलना है, पीसी पे गेम खेलना है। एग्जैक्टली में अच्छे जो प्रोसेसर्स होते हैं उनका काम बहुत ज्यादा किया जाता है हैवी मैथमेटिकल इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए, यहाँ पे सिमुलेशंस के अंदर, इंक्रिप्शन तोड़ने के अंदर यहाँ पे किया जाता है। और यहाँ पे अभी भी बहुत ज्यादा पीछे और वहां पे बहुत ज्यादा डिमांड है। देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है, क्योंकि यहाँ पे अगर Intel अगर मार्केट में टिकी रही तो बहुत अच्छा कर सकती है, लेकिन अगर Intel का अगर ऐसी downfall यहाँ पे कंटिन्यू रहा तो शायद Intel एक काफी पुरानी कंपनी हो सकती है। देखते क्या रहता है। और हाँ, ये बताने की जरूरत है नहीं कि इस साल Intel के प्रोसेसर्स के साथ इश्यूज भी जुड़े रहे। कई सारे प्रोसेसर्स थे फोर्टीन जनरेशन के जिनके अंदर इश्यूज आए थे, जिस कारण से लोगों को यहाँ पे काफी ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी। हालांकि कुछ लिमिटेड सेट ऑफ प्रोसेसर्स थे जिनके साथ चीजें हुई थी, लेकिन हाँ इससे भी काफी ज्यादा नेगेटिव पीआर हुआ था Intel का यहाँ पे। और Intel के साथ एक और दिक्कत ये हुई थी कि पुराने प्रोसेसर के अंदर सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटीज के इश्यूज आए थे, तो वो भी एक चीज थी। तो यार इस टाइप की प्रॉब्लम्स भी Intel को फेस करनी है, बी टू बी में भी काम करना है, बी टू सी में भी काम करना है, और अपने आप को पहले से ज्यादा बेटर कंपनी भी यहाँ पे बनाना है और लोगों को एक बेटर प्रोडक्ट डिलीवर करना है। देखते हैं यहाँ पे Intel यहाँ पे किस तरीके से काम करती है। बाय द वे आप लोग इस बारे में क्या ओपिनियन है, क्या सोचते हो, नीचे comment बता सकते हो। थैंक यू बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने अगली वीडियो के अंदर। Good bye.